नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मीन राशि वालों, एक बार फिर से शनिदेव हुए हैं आप पे मेहरबान। लेकिन कैसे और कब से कब तक आपकी लाइफ में बदलाव आएगा, आज हम तमाम बातें आपके साथ शेयर करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। देखिए, 30 जून की सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट पर शनिदेव अकेले हो जाएंगे, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति अपने घर धनु राशि में आ चुके हैं और यहाँ पर उनको साथ मिला है केतु का। अब मकर राशि में अकेले बिल्कुल स्वतंत्र शनिदेव है मौजूद। अब यहाँ पर वक्री शनि अकेले हैं तो यकीनन जीवन में जो करेंगे अपने घर में ठाठ से सोएंगे और आराम से चीज़ों को बेहतर करेंगे। लेकिन उनमें आप अगर मीन राशि की बात की जाए तो आप बड़े ही लकी रहने वाले हैं। देखिए, शनिदेव एक न्यायकारक ग्रह हैं और जैसे कि हमारे जीवन में एक सीमाएं, उनके उनके हिसाब से जीवन में एक सीमाएं होनी चाहिए जहां कि आप अपनी सूझबूझ और ईमानदारी के साथ चीज़ों को करें। वैसे दूसरी तरफ शनिदेव जब अकेले होते हैं और अभी वक्री हैं शनिदेव, तब ऐसे में आपके जीवन में बहुत बड़े बदलाव आएंगे, क्योंकि यहाँ 29 सितंबर 2020 तक शनिदेव मकर राशि में वक्री अवस्था में ही गोचर करेंगे और 27 सितंबर 2020 को अस्त हो जाएंगे। लेकिन अभी जब हालांकि 20 नवंबर को यहाँ पर एक बार फिर से मकर राशि में शनिदेव के साथ आ जाएंगे देवगुरु बृहस्पति। चलिए उतनी बातों में हम आपको ना उलझाते हुए सीधे मुद्दे पे आते हैं। मीन राशि वालों, शनिदेव आपके ग्यारहवें और बारहवें भाव का स्वामी होकर इस समय ग्यारहवें भाव यानी एकादश भाव में रहेंगे। अब शनिदेव का ग्यारहवें भाव में रहने से इसका प्रभाव भी आपको मिलेगा। अभी तक गुरु मकर राशि में नीच के हुए बैठे थे और नीच भंग राजयोग बनाकर चल रहे थे, जिसके बारे में हमने आपको बताया। लेकिन देवगुरु बृहस्पति अब केतु के साथ अपने घर आ गए हैं, इसके भी फल हमने आपको बताए। लेकिन अब क्या होगा, 20 नवंबर तक यहाँ पर पूरी तरह से शनिदेव अकेले हैं और पावरफुल भी हैं। अब ऐसे में छप्पड़ फाड़ देंगे, क्योंकि शनिदेव एक ऐसे ग्रह हैं जो ब्रह्मांड में व्यक्ति को एक ही पल में रंक से राजा भी बना सकते हैं और राजा से रंक भी बना सकते हैं। यानी एकदम से दो चीजें और वो भी जुदा, लेकिन एक ऐसे ग्रह जो जब चाहे सोना को बिल्कुल आपको आपकी मिट्टी भी सोना हो जाए, ऐसा ताकत है उनमें। और जब वो देने पे आते हैं तो छप्पड़ फाड़ देते हैं, लेने के लिए आपके पास बोरियां कम पड़ जाएगी, इतने देंगे।
अब ग्यारहवें भाव में बैठेंगे, ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं और गोचर में ग्यारहवें भाव में पावरफुल हो जाते हैं। तो यकीनन अगर आप फैक्ट्री इंडस्ट्री आपका है तो यकीन मानिए इस समय आपके जीवन में बहुत खूबसूरत मोड़ आएगा। लेकिन दूसरी तरफ आपको मेहनत करना होगा, क्योंकि मेहनत के स्वामी हैं और आपको मेहनत से ही आपको ऊंचाइयां मिलेगी। इस समय आलस से बिल्कुल भी अपने ऊपर हावी ना होने दे, क्योंकि ये आलस से आपको सही मायने में सही तरीके के फल आपको नहीं लेने देगा। और यहाँ आपके राशि पर इनका पूरा प्रभाव बना हुआ है ग्यारहवें भाव में, तो ऐसे में आप जितने ज़्यादा एक्टिव रहेंगे, वैसे तो आपको व्यापार में नए अवसर भी मिलेंगे, आगे बढ़ने के मौके भी मिलेंगे और इस समय आपका वैवाहिक जीवन भी बहुत खूबसूरत रहेगा, क्योंकि जीवन साथी से आपको लाभ होगा, जीवन साथी का भाग्योदय होगा और जीवन साथी से आपको लाभ होगा, यानी खुशियां ही खुशियां बरसेगी। पर दूसरी तरफ थोड़ा सा यहाँ पर आलस्यपन तो आपको बचना ही है। वैसे आपको माता पिता का साथ मिलेगा और धन के मामलों में भी आप लकी बने रहेंगे। अगर आप कोई उच्च पद पर आसीन आरूढ़ हैं, आप बैठे हुए हैं, तो यकीन मानिए चीज़ें आपके पक्ष में हैं, लेकिन इसके साइड इफेक्ट भी हैं। साइड इफेक्ट ये हैं कि देखिए, धन लाभ आपके लिए प्रबल योग बन रहे हैं और ये आपके लिए कदम कदम पर एक बहुत ही खूबसूरत रास्ता भी बनाएंगे। लेकिन अगर आप वाहन चलाते हैं, मशीनरी का प्रयोग करते हैं, तो थोड़े से सावधान भी आपको रहना होगा। वैसे भी इस समय आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। थोड़ी बहुत संतान की चिंताएं आपको परेशान कर सकती है, लेकिन अगर आप चाहते हैं आपके बच्चे, आप संतान लेना चाहते हैं तो ये समय अच्छा है। लेकिन फिर भी अगर जो आपके संतान हैं उनके स्वास्थ्य में आपको थोड़ा सा ध्यान बनाए रखना होगा, क्योंकि संतान को लेकर थोड़ी सी उलट उलझन जैसी चीज़ें हैं। हालांकि जो विद्यार्थी हैं मीन राशि के, उनके लिए भी थोड़ी सी परेशानी देंगे, पर फिर भी आपके काम में जो रुकावटें अभी तक नज़र आ रही थी उसमें बहुत हद तक आपको सरलता से तमाम चीज़ें बेहतर होती हुई दिखेगी। अब यहाँ पर अपनी वाणी में मीठापन बनाए रखें, क्योंकि यही वाणी आपको आगे और भी ज़्यादा तरक्की करवाएगा। दूसरी तरफ आप रोज़ शाम में शनिदेव के चालीसा का पाठ करें, ओम शं शनैश्चराय नमः का जप कर सकते हैं। और जीवन में ईमानदार तो आप हैं ही, बस ईमानदार बने रहें और जितना मेहनत कर सकते हैं कीजिए, क्योंकि 20 नवंबर तक आपको दे रहे हैं। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।